जै गुरुजी, जै गुरुजी, चले हम शुरू करते हैं अब, जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनन्तम अनन्तम शुक्राना, आज गुरुजी ने फिर से ये सेवा दी है सत्संग करने की, तो थैंक यू फॉर दिस गुरू जी और आपके हुकम से और आपके आग्या से ही मैं ये सत्संग शुरू करने जा रही हूँ क्या बुलवाना है क्या ने बुलवाना है ये आप जाने आप देखे इस चीज़ को बस अब आपका नाम लेके हम शुरू करते हैं जे गुरू जी थैंक यू नीलम आंटी जिनोंने गुरू जी का जो ये हुकम आया था वो उन्होंने मेरे पास तक पहुचाया उन्होंने अपने सेवा की और मेरे को फिर से एक बार सत्संग करने का मौका दिया तो आपका नीलम आंटी थैंक यू तो मच चलि हम यहीं से शुरू करते हैं था आपके लेना गुरुज़ी का हुकम आया है और वो बात लोगों के लिए हुकम दे रहे हैं वो भाव डाल रहे हैं उनके मन में और उनको कुछ-कुछ डेट्स भी वो लिखवा रहे हैं तो आपका भी उन्होंने नमबर दिया है आपकी भी एक डेट डिसाइड की है तो आपको सथसंग करना है तो मैंने नीलम आंटी को फिर क्लियर करने के लिए मैंने फोन किया और उनसे पूछा कि क्या हो आ लां आपको क्ली कजते है। गुरुजी ने ऐसी सेवा दीया। गुरुजी ने खुट उछा किया है सेवा के लिए और लेले को जो डेट दिय गुरुजी ने वह आज की दी है जो 7th April है आज और गुरूजी ने मेरे को 7th of every month मेरे को ये दिया है। क्योंकि बहुत टाइम सी मैंने सठसंग नहीं किया थ caj time हो गया मैंनेस जू फर्स्त सठसंग किया था भी नीलमांटी ने की मेरे को उसके लिए बोला था और उसके बाद बीच मेरा काफ़ी लंबा गैप हो गया था लेकिन उस गैप के बाद क्या हुआ कि एक दिन नीलमान्टी का फिर से मेसेज आया है कि आज आपको करना है तो गुरुची कहीं हुकुम होता है कही होता है कहीं ना कहीं तो इस बार तो प्रॉपर ही गुरुजी की उनकी दी हुई सेवा है जो आज करने का मौका मिला है मेरे को तो थांक्यू गुरुजी थांक्यू फॉर दिस ब्यूटिफुल और लवली सेवा बस आप ऐसी सेवा लेते रहें और इस काबिल बनाए रखे कि हम वो सेवा देने लाइक बने रहें इतनी महें रखेगा अपनी तो आज कहां से शुरू कर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है लेकिन मैं आज ये गुरुजी का आप सुरूप देख रहे हैं मैं इस वरूप से ही कुछ जोड़ेवे जो सत्संग है वो मैं आप से शेयर करना चाहती हूँ क्या हुआ ये फैब मंत की बात है फैब फर्स्ट वीक की मेरी एक फ्रेंड है मंत्रीत आंटी उनको गुरुजी ने विजन दिखाया उस विजन में गुरुजी ने ये दिखाया कि हम किसी के हाँ सत्संग पे गए हुए हैं और वहां पे गुरुजी इस स्वरूप में है वहां पे और मैं गुरुजी के पास बैठी हूँ गुरुजी वहां सबको ब्लेस कर रहे हैं और मैं गुरुजी के पास बैठी हुई हूई हूँ हूँ तो गुरुजी ने बोला कि अच्छा इधर आ तू ना मेरे को बहुत याद करती है आ ले आ फड़ तो गुरुजी ने मेरे हाथ में एक जैसे पुराने टाइम में चलता था ना वो संदेश पढ़ने का ऐसे रोल होत गुरुजी ने एसवान करके और मेरे हाथ में पखड़ा त्या कि आफड तो मेरे को अच्छा थे जब उसको मैं लिया और मने अंति को आया उसके कुछ दिन बाद ये फैब फर्स वीक की बात है और अराउंड टेंथ ओफ फैब को क्या हुआ कि गुरुजी ने मेरे को कहीं सत्संग पर बुलाया जहां पर ये विजन दिखा उनको मैं वहां सत्संग पर गई हुई थी वहां पर गुरुजी ने मेरे से व घृँ ली को ठोड़ा खाने से ठोड़ा साओ धिया तो फ् stehen दोड़ा सब्सक नेवां प्र मैने को ए थालो कि धार्ग पर कर दिया कि होता ही है हमेशा जब भी मैं दही खाती हूं सिर्ट हो जाती है अभी भी आपको लग रहा होगा, मेरी आवाज यही ही हो रही है, मतलब ड्रेफलेस हो रही हुँ है, तो मैंने कुछ नहीं में घर आके गरम पानी पी लिया, जैसे मैं हमेशा करती थी, कि मैंने किसी दिन कर्ड खाया, और मेरे कोई प्रॉब्लम होई, तो मैं आके कर्ड खान कि मैंने थंडा खाया, मैंने खटा खाया, और बहुत चिल्ड मैंने चीजे ली, तो मेरे को सःप फिर से यह आ रहा था, कि नहीं मैं इतना थंडा खारी हूंए, ठीक नहीं है, मेरे को फिर से शयद मैं बीको ब्रेधिंग डिफिकल्टी ना हो जाए, थंडा खाने से, को नहीं खाना चाहिए, मैंने एक ये दो से प्लेकर छोड़ दिया, तो ये चल रहा था, टेंथ और फैब को जो मैं साथसंग में गई थी, वहां मैंने रायता खाया था, ठंडा बिलकुल, 11 फैब को मैंने ठंडा ठंडा जो है, वो जल जीरा, गोल गपपे और ये सब चीजे कि रात को ना मेरे को इतनी जादा ब्रीधिंग डिफिकल्टी शुरू हो गई, कि मेरी हालत खराब हो गई, मुझे सांस नहीं आ रही थी, बिलकुल भी, फिर भी मैनेज किया जैसे तैसे करके, सुबह उठे, चलता रहा, एक दिन चला, दो दिन चला, कि ये सोचके कि हाँ, करड से इलर्जी होजाती है, ठंडी से एलर्जी होजाती है, चलता रहा, कुछ नहीं हुआ, तेकि थर्ड दे आके क्या हुआ, मेरे इतनी जादा मेरे को प्रॉबल्म हो रही थी, कि मेरे को लगा कि नहीं डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तो हमारे एक होमेएपतिक डॉक कि मेरे को ब्रीधिंग मेरे बिल्कुल रुग गई कि मेरे को बहुत खीच-षीच के सांस लेने पड़ रही थी बहुत ज़ादा जोर लगा-लगा के तो मेरे को ऐसा अटैक हुआ कि मेरे को लग रहा था कि मैं फेंट ना हो जाओं कि मेरे इतनी प्रॉबलम हो रही हैं तो उनूने किसी दॉप्र से फोन पर बात करई और बात करने मेरे बताई कि आपको allergic bronchitis हुआ है जो जेनरली कुछ किसी चीज की allergy हो गई है मेभी वो आपको किसी भी food से भी हो सकते allergy क्रिसी dust से pollutants से कुछ भी हो सकते है वो तो वो मेरे को नोने medicines दी और मेरे को inhaler पे डाल दिया औरोने कि ये सलसला मेरा दो तीन दिन चार दिन पांस दिन चलता रहा चलता रहा बहुत परिशान होगे क्योंकि ये बार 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 मेरे को इतना difficulty अरिक ब्रीधिंग में कि भी जी जी प्यानिक अटेक्स हा रहे थे मेरे को तो मैंने गुरुजी से बोला मैंने अर्दास की कि गुरुजी ये क्या हो रहा हे आप कुछ करो ना प्रीज आप कुछ करो प्लीज आप कुछ करो क्योंकि आप कुछ करो के दो ये definitely टीक हो जाए cases डॉक्टर्स की डॉक्टर्स और उनकी जो मेडिसन से वो भी तभी काम करेंगी जब आप उनको ब्लेस्ट करोगे जब आपकी मर्जी होगी तो आप प्लीज कुछ कीजिए तो इतने में क्या हुआ कि ये बस मैं गुरुजी से बाते कर रही थी नेक्स्टी मेरे को मेरे जो फ्रेंड है मंत्री तांटी उनकी साथ मेरा गुरुजी ने शुरू से ही कनेक्शन बनाया हुआ है मैं मन्त्री ठांटी थ्रू ही connect हुई हूई हूं गुरूजी से, तो गुरूजी ने उनको भी messenger बनाया हुए मेरे लिए, जो messages आते हैं मेरे को, गुरूजी के. तो मन्त्री ठांटी के next day मेरे को phone आता है और वह बोलती है कि अंटी रात ना मेरे को गुरुजी ने एक विजिन दिखाया वो जनरली गुरुजी के साथ बैट के मेडिटेट करती है तो गुरुजी उनको विजिन्स दिखाते है तो गुरुजी ने उनको विजिन्स दिखाया और उनके विजिन्स झाया वैं यह तूसलोकि जो छीज्च पोए उनको बीजन आया उसमें ग्हराने अब यह पास आया नहीं था क्योंकि यह सोरूप मेरे पास जो जो फिस पहला घ्र जिसमें गुरुजी मेरे को सुरूप दे रहे हैं अपना की तुम मेरे को बहुत याद करती है। आफ़र तो वो जिन आंटी के घर में सचसंग पे गई थी जहां मैंने दही का रायता खाया था वहाँ पे वो गुरुजी ने विजन दिखाया था कि वहाँ वो मेरे को ये वाला सुरूप दे रहे हैं तो मैंने उन आउंटी को कॉल किया जिनकी हमें 10th of 5 को सथसंग पे गई थी और मैंने रायता खाया था मेरे तब बेद खराब हो गए थी तो उन आउंटी के मैंने फोन करके बोला कि ऐसे असे गुरुजी ने विजन दिखाया है वो सुरूप आपको आपके हां से मेरे को मिला है आपके हिए जब मैं सथसंग पे थी गुरुजी वहां बैठें तो अब क्या करें को यहां थी इस अ से ऐसे भी स्वर्ण आपको हमारी हाउस है कि यहां आए हो और यहां पर आपको बेस् 훨व दिया है तो मैं बनवा के दोगी तो मैंने इनको बनवा के दिजे मेरे को प्योंकि गुरुझ रिदू कुदम है तो उन आंटी ने एक अंटी है जिनके है रेगुलर सथसंग पे हम जाते आएं शुरू से महरांटी तो उनके हां सथसंग होना था 19th of fap को तो मैंने उनको बोला कि मैं 19th fap को वहां आऊंगी और आप वो मेरे को सुरूप वहां दे देना तो उन्होंने का ठीक है तो 19th को सथसंग होना था उनको आना था वहां अब वो जिस दिन सथसंग में आया 19th को मैं उस दिन 19th को सथसंग पे नहीं जा पाई क्योंकि गुरुजी ने मेरे को नहीं बुलाया उससे पहले मेरे तबद खराब हो चुकी थी और गुरुजी ने यह भी टेलेपैथी कर दी थी पहले ही कि 19th के सथसंग में तू नहीं जाएगी इसलिए तरको 10 तारीक वाले सथसंग में भीजा और वहां लंगर प्रशाद कराया में भी मेरी कोई प्रॉब्लम थी जो कश था जो गुरुजी ने काटा वो अपना लंगर प्रशाद कहिलाना थ दस्तारिक को वो रायता देना वो ब्रिधिंग डिफिकल्टी होना इस नॉट कि ये पस अचानक ही हो गया क्योंकि मैं ठीक थी थी और अफ़सद हैं सारे चीजें हुए तो इसमें कही ना कहीं गुरुजी का रोल है गुरुजी ने डेफिनेटले कुछ ना कुछ मेरे ले क दिया है तो मैं उसे महा जाने पाई 19 को सथसंग में तो यह सुरूप जब बोलो 19 को मेरा अंटी की घर पहुंचे सथा तो उन्होंने जब गुरुजी का वेलकम होता है तो उन्होंने सोचा क्यों ना ये ने सुरूप अभी अभी घर आया है तो हम सुरूप को रख ले तो व्हानोंने ये सुरूप उठाया उनको ये भी पता था ये सुरूप कहा जाना है किस के लिए जाना है क्या होना है कुछ हम अप्की सोचा उन्होंने बस हुंख आ 지역 को अड़数 और उटाकि उन्होंने गुरुजी के गधिस सुरूप को वहाँ पर राजमान कर दिया उसके बाद उनका सत्संग शुरू हो गया 19th को, महरांटी की घर अब जब सत्संग शुरू हा तो इस स्वरूप के उपर अमरत वर्षा शुरू हो गई और अभी भी इस पे संगत जी अमरत वर्षा की जो भूंदों की जो जो ड्रॉप से वो सब अभी तक उसके निशान ऐसे ही लगा हुआ है तो इस स्वरूप के उपर अमरत वर्षा शुरू हो गई और वहां पर उनका सत्संग हो गया पूरे सत्संग में इसी स्वरूप में गुरू जी वह विराजमान थे यही जो सुरूप मेरे पास रखा हुआ है और वह पूरा सत्संग हो गया अच्छा उसके बाद अब मेरे को यह लग रहा था नाइंटीन को मैं जातो नहीं पाई अब मैं सुरूप कैसे लेके आँ उससे पहले गुरू जी ने टेलीपेथी करके थे यह भी बोला गाल गाल पर मंच्जवत आंटी को यह भी बोल रहे थे सोचा गुरूजी की होगा कर रहे हैं और वह आने वड़र सी बता देंगे अब मेरे हस्बिन जिस दिन अपना जॉब पर गए मैंनों को बोला कि वापस आते हुए आप ना उधर से महर आंटी के घर से वो सोरूप लेते आना तो उन्होंने का ठीक है मैं लेता हूँगा वो घए और महर आंटी के हां से यह सोरूप लेके आ गए एंड जंगर जी आप बिलीव नहीं करो के ज़स दिन यह सोरूप घर आया उस दिन जो डेट थी यानि कि 2-1, 21 तो गुरु जी कैसे आपके लिए रास्ता बनाते हैं आपको समझ में नहीं आता उस ताइम तो बिल्कुल नहीं आता वो धीर धीर जैसी चीजे होती जाती है स्टेब बैस टेब जैसी काम होता चला जाता है तब हमको समझ में आता है गुरु जी ने ये इसलिए बोला था अच्छा गुरु जी ने इसलिए दिखाया था गुरु जी ने ये हमारे लिए ऐसे किया था तो धायं कि गुरु जी गुरु जी के वेस बिल्कुल डिफरेंट हैं हम उन वेस को कभी समझी नहीं सकते अपना दिमाग हम लगा ही नहीं सकते और लगाना भी नहीं चाहिए तो ज़से निये स्वरूप हमारे घर आया वो डेटी ड्वेंटी वन कोई नहीं स्वरूप आगया मैंने हस्बंड को बोला कि गुरुजी आ रहे हैं हमारे घर पे आज तो आपना फ्लार्स पे लेकर आना उनका वेलकम करेंगे तो मेरे हजबंड पाच्छे रोजस लेकर आ गए जब गुरुजी आया हमने रोजस से उनका वेलकम किया और गुरुजी को स्थापित कर लिया अपने घर में हो गया यह उस तरह में मेरे तरबत खराब चल रहे थी यह 1921 की बात है में लगा टैंथ आप से में बेमार हुई थी और 21 की यह बात है जिसन गुरुजी घर आए और उससे पहले गुरुजी यह सब टेली पैथी करके विजन दिखा की सब बता चुके थे कि तुझे वहां स वह ब्रीधिंग डिफिकल्टी हुई मैं परेशान हो गई नेका आप क्या करो मैं गुरुजी को फिर मैंने इसी सवरूप को हाथ जोड़े मैंने का गुरुजी आप घर आयो डेफिनेटली कुछ ने कुछ ने कुछ काटने आयो कुछ ब्लेस करने आयो तो प्लीज आप था यह अंग्जाइटिक पेशेंट भी हो तो मुझे एंग्जाइटी प्लस यह ब्रीधिंग डिफिकल्टी के जो पानिक अटेक्स हैं बहुत मेरे को ट्रबल हो रहा था तो गुरुजी को अर्दास की अब वह है कि आपकी संगत कि थुरू आपको मैसेज देते हैं आपको आं गुरू जी का भी ये वाला इस सवरूप को अपने साइटेबल पर रखें जैसा कि आप देख रहे हैं इस मेरा बैड है और फूरू नहीं पर गुरू जूटियाँ रखना हैं अर और उसमें दो थिन फूल मतलब रोस की पेटल्स डाल दो तो मैंने इस वोचा कि यह आपड़ा बचाके घुतिया, करोंगे हैं, कि रात की बात है, 11 के असपास की मुझे लगा कि व्लार भाहर जाके उए, फिर देखा बाहर जाके मैंने, कि जिस दिन के लिएका हमने वेलकुम किया है, 21st की ही बात है ये उस दिन सारे flowers हमने गुरुजी का वेलकम कर दिया था लेकिन उस में से एक flower बच गया जिसको हमने फेक का नहीं था जनरली क्या होता है कि फ्लार बच गया था हम उसको एंड़ डाल देते हैं कि बिगम्लों में डाल दिया पेड के नीचे डाल दिया कि अब ठीक इसका काम नहीं नहीं था अफाइब है नहीं हो गया देकिन वह अफ्लार हमने तच नहीं किया अब यह आपको संगत जी समझ में कि गुरुजी ने जो करवाना होता है उसके लिए गुरुजी वैसे ही रास्ता बनाते चले जाते हैं तो वो शायद इसलिए हमने उसको टचनी किया था क्योंकि गुरुजी ने वो फ्लार अपने चड़नों में चड़वाना था तो लखी ली गुरुजी की किरपा से वो फ्लार मिला मैंने वो लिया उसके पेटल्स गुरुजी के जूतियों में उनके चड़नों में मैंने अर्पित किये और मैंने फिर मथा टेका अच्छा उसकी बाद गुरुजी ने फिर ये भी बताया कि ये सुरूप लगाओ यहाँ पे अपना चरन रखो गुरुजी के जुतियां रखो पेटल्स टालो और साथ में गुरुजी ने ये भी बताया कि मेरे को कौन सा गुर्बानी कौन सी शबद मेरे को सुननी है गुरुजी ने वो भी बताया उसमें वो था तू मेरा राखा सबनी थाई ये वाला इसमें भी ये दो तीन वर्जन्स हैं इसमें एक ऐसा वर्जन था जिसके मैंने विडियो जब देखी तो उसमें देखा कि उसमें गुरू है कोई वो बतलब पेशेंट है उसको प्याले में कुछ पिला रहे हैं जो बहुत पुराना विडियो बनावा हो और ये बोला है कि इस शबत को मुझे रोध सुनना है इसी से मेरी हीलिंग होगी और संगर जी आप सुनेएगा उस शबत को आप देखेगा उसमें मेरे को अगर मिलता है तो मैं आपको अभी दिखाऊंगी वो शबत के जो वर्ड्स है तू मेरे राखा सब ने थाई वो तो है लेकिन तो को वीडियो है उसमें प्रॉपर वहां पेशेंट की ही चेठी कीयां तो मतलब मेयरे को यंघार सब्सदे सब करने के लिए हैं और बैने न को पकारने की देर होती है आप अपना सचे मन से अच्छे मन से दिल से उनको पुकारोगे ना वो हर पल आपकी सुनते हैं और आपको आंसर भी देते हैं doesn't matter कि वो आपको दे रहे हैं कि सोहर को दे रहे हैं पर आंसर मिलता आपको ज़रूर है आपको किसी के सच्शन से मिले आपको खुट गुरुजी किसी फॉर्म में वो मेसेज दें आपको इंडिकेट करें मतलब किसी संगत के थूरू वो मेसेज आपके पास पहुंचा है आपको ड्रीम्स में दर्शन दे के वो आपको मेसेज दें मतलब कोई भी फॉर्म हो सकती है लेकिन you will get your answer definitely ये बिलकुल इसमें कोई वो दोराय नहीं है कि गुरुजी नहीं सुनते हैं गुरुजी सुनते हैं तो ये मेरा एक बहुत बड़ा मेरा सथन मेरे तब अभी तक पूरी ठीक नहीं है एक महिना हो गया है तैस वरवरी से में बिमार थी लेकिन गुरुजी is always with me गुरुजी was with me, गुरुजी is with me and he will be तो वो हमेशे बिलकुल साथ साथ चल रहे हैं हर एक step दो बताते जा रहे हैं गाइड करते जा रहे हैं अब ये करना है, अब ये करना है और improvement हो रहा है गुरुजी मेसेज भी अब ये दे रहे हैं कि तेरा कोई कर्म कटवाना है तेरा कोई कष्ट कटवाना है चलो ठीक है गुरुजी कटवाना है तो फिर उसके बाद आप ठीक करीदोगे जब वो time period मेरा पूरा हो जाएगा तो आप में को ठीक करीदोगे तो बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी अनंतम शुक्राना हर पल ब्लेसिंग देने का शुक्राना गुरुजी मतलब किस फॉर्म में आपकी कर्म कटवाते हैं किस वे में हमें लगता है या इतनी बिमारी हो गई या हम इतनी बिमार हो गई या ये प्रॉब्लम आ गई, वो लगता है थोड़ी देर के लिए परिशानी होती है उस ताइम पर और कई बार हम डगमगा भी जाते हैं, मेरे साथ होता है, मैं विश्वास बहुत करती हूं गुरुजी में और गुरुजी को प्यार बहुत करती हूं, मानती बहुत हूं, लोग जरूर गपराते हैं, तो मेरे को हो जाता है, जब गहर में किसी कोई प्रॉब्लम हो जाए, या कुछ तब्यत खराप हो जाए, या कोई ऐसा, कुछ भी होता है, तो मेरे को गपरात शुरू हो जाती है, कि यार ये क्या हो गया, इसे होगा, ठीक होगा, नहीं होगा, तो नेगेटिव थोड साने लगते हैं, लगता है गुरुजी आपके होते ही अब ऐसा सब होगा, गुरुजी आपके होते ही भी ऐसा होगा, बट हमको एक बात नहीं भूलना चाहिए, कि सॉड़ी सप्केची मेरेको थोड़ा साभी ब्रस्स होरा है, तो थोड़ा आराम से बा कर आते हैं, हो सकते हैं, उससे भी बड़ी प्रॉबलम हमारे पास आनी हो, कोई बहुत बड़ी हमएर साथ कोई दिकत होने वाली हो और हो गुरुझी छोटी छोटी स्टीउ चीजों में डिवाइड करके इसको हमारे काट देते हैं east उसको ख़तम कर देते हैं So, s सकते से तहलं से सोचते हैं लेकिन क्या है कि js नेगेbased सोते हैं हमारे उक कर हम नेगेटिबिटी में बहुत जल्दी जाते हैं positive it की तरफ हम लों को जाने में बहुत जाते efforts गालने होते हैं बहुत महनत करने पड़ते हैं अपने तो negativ thoughts लेकिन हमको अपने गुरू के अपर विश्वास किया है तो पून विश्वास करना चाहिए आदा विश्वास करके कोई फाइदा नहीं है तो विश्वास करने तो पूरा करो भई आप सिर्फ गुरु की बाद क्यों हो उनकी बाद क्यों ले रहे हो आपकी वह इनसे हम करनेक्ट हुएं यह कुछ करके दिखाते हैं मिराकल्स होते हैं तो हम सिर्फ इनका ही वो लेके रहें कि यह तो कुछ जादू कर दें हैं यह ऐसे चुटकी बजाएं और कुछ जादू कर दें क्यूं क्यूं हम ऐसा सोचते हैं अभी नहीं पुरानी आप टाइम से देखते चले अपने दादी नानी के टाइम से अगर आप देखते आओ तो भगवान को सब पूछते हैं ठीक है बगवान किसी फॉर्म में कोई का सब्सक्राइबada करें और उनकी बात करें और यॉर्म तो पह भाइबाद को पहाइं उनको किसी सामना नहीं अपड़ा किसी कभी आप देख लीजेएAR lotta एसा नहीं अब लेकिन हम गुरुजी से क्रनेक्ट होते हैं तो हमारे इक्सक्टेशिंस बढ़ जाती हैं जो यह आपके लिए कुछ करता है और क्मिक रिजल्ट एंटर है तो हम उससे रिट जाधा करने लगते हैं है तो वही जाफ जिंकी अच्छ जी अच्छ ने कुछ नहीं किया है कुरुंट आपने कॉछ नहीं कि ए कुछ नियौ कि रही कि तो बहुत बहक कुछ ने कि wanna को डिफरेंचेट नहीं करना हैं, वो आपकी प्रॉब्लम्स आपको देते हैं, तो उसमें आपका साथ भी देते हैं, आपको उस प्रॉब्लम से बाहर भी निकालते हैं, और साथ-साथ आपके लिए वो आपके लिए रास्ता भी बनाते हैं, आपका जो कष्ट है, जो कर्म है हमा जाती हूं बहुत चीजों के लेके घबरा भी जाती हूं फिर लगता है गुरू जी आप नहीं कर रहें लेकिन फिर वापस आता है कि नए गुरू जी पर विश्वास रखना है बिल्कुल रखना है वो कुछ गलत नहीं होने देंगे तो यह विश्वास जो है इसको हमको बना कर गता Amaan का किया है तो पूरे दिल से विश्वास करें और डश्ड़ा तो तस होना है और सब आपके कर्मों के हसाब यह आपके कर्माज और वह हमहीं उसके साथ ही इस लिए मिलता है इस लिए ओम में आप अच्छे कर्म करो, अच्छा-च्छा सब कुछ करो, भगवान का नाम लो, पार्ट करो, लोगों की help करो, अपने घर वालों की help करो, अपने घर परिवार को देखो, सब के साथ अच्छे से रहो, तो आपकी कर्म अच्छे होंगे, ठीके आपका account अच्छा होगा, जब आपका account अच्छे कर्मों से भरावा होगा तो आपको इंटरेस्ट भी जादा ही मिलेगा ना आपका इंटरेस्ट भी अच्छा ही होगा कोई प्राब्लम नहीं आएगी तो जो नेक्स्ट हमारा बर्थ होगा जो भी होगा उसमें आपके लिए वो बहुत ही हैल्फुल होगा कुछ बर्थ में हो सकता हमारे लिए सब अच्छा हो हमें नहीं पता क्या होगा बट सोचके तो हम यहीं चलते हैं ना सीखा तो हमने यहीं है ना हमें पता तो यहीं सब चीज़े है ना तो अपने कर्म अच्छे रखे विश्वास रखो और कर्मों के साब से हमारे को फल मिलता है और जो हमारे साथ चीजे चलती हैं, जो भी प्रॉब्लम होरे साथ हो रही हैं, वों सिर्भ हमारे कर्मों के हоч creature ही है. तो इतना परेशान होने के जरूरत नहीं है. जिसके किस्मत में जो लिखा है, जो डेस्टाइन है, जो गुरु ने लिखा है, वो होना ही है. उसको हम किसे भी कीमत पे नहीं रोक सकते हैं हाँ लेकिन एक चीज हम कर सकते हैं कि हम गुरू से जुड़के हम अच्छे कर्म करके उनकी भक्ती करके उनके करीब जाके उनसे connect होके हम उस चीज को हो सकता है खुश होके गुरू उस चीज को change कर दे या delay कर दे या कुछ कर दे तो ये सब चीजे जो हैं उनसे ज़रूर ये सब आपका change हो सकता है लेकिन जो हमारे करमाज हैं उनके accordingly हमको result मिलेगा तो please अपने करमाज अच्छे करने की कोशिश कीजिए और full faith रखे अपने गुरू में तो ये एक छोड़ा सत्संग था मेरा अब मेरे को जो याद आ रहा है वो ये कि गुरू जी ने अगें मंत्री तांटी को कच मेसेज किया और बोला कि अकांक्षा को कहे कि सत्संग कराना है अच्छा मेरे को गुरू जी ड्रीम्स में जनरली बताते हैं और ड्रीम्स में मेरे को वो मेसेज़स देते हैं और दर्शन देते हैं तो गुरू जी ने मेरे को ड्रीम में दिखाया कि गुरू जी हमारे घर आए हैं में गेट से लिफ्ट से आए हैं और में गेट से उन्होंने एंटरी की है गुरुजी इसी स्वरूप में है पगडी लगाये हुए पूरा आसा शेरवानी सी पहने हुए और में और मेरा बेटा हम उनका वेलकम कर रहे हैं गुरुजी घर आए आके गदी पे बैठे और में उनके पास उन्होंने मेरे को बुलाया कि मेरे को गुरुजी ने विजन दिखाया है और मेरे को गुरुजी ने विजन में दिखाया है कि गुरुजी पगडी वले सुरूप में और आपकी घर आया है बहुत लंबे बहुत ही स्ट्रॉंग और इतने टॉल गुरुजी हैं वो आपकी घर आया है आके गदी पे तो जो मेरे को ग्डीम में बूला यह दिखा लिया और मैं रिका मनप्री तांधी विजन ग depth तो बूध और गदी पर बढखे और उन्होंने मीरे को इसार क sue में शिर बोला लिया और मिछ बन आप टालिया और मैरे को बोलते हैं कि बुला शत्संग रा मार्च में सत्संग होना है मार्च में एक सत्संग कराना है पहले मार्च में सत्संग कराईं फिर अपने मुंडे दे जनम दिन दे कराईं तो मेरे बेटे का बर्थडे भी 17th of April को है तो मैंने सोचा की अच्छा ये बोला गुरुजी ने की सत्संग कराना है और गुरुजी ने बोला है कि मेरे को उन सबको ब्लेस करना है अब देखे ना गुरुजी कहां गुरुजी कहां तक देखते हैं कनेक्टेड मैं हूं मेरी फैमिली है लेकिन आप देखो ना यहां फैमिली मेरी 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 उदर माइके वाले फैमिली में जो बहुत सारे हैं कज अब हमने साथसंग रखा मार्च में, 26th of March का साथसंग कीया, उसमें मैंने सारे मेरे माइकेवालों को बुलाया, उनको बोला कि गुरूजी का हुकम आप सब को पास आउन कर दिया, आगे गुरूजी की मर्जी कि वो बुलाते हैं, किसको ब्लेसंग चाहिए, पता कुछ नहीं है किसी का भी क्योंकि गुरुजी की जो ब्लेसिंग होती है वो अभी के लिए नहीं कई लोग सोचते हैं कि हमें इंस्टेंट रिजल्ट कुछ नहीं दिख रहा है लेकिन गुरुजी की जो ब्लेसिंग होती है आने वाले दस साल के लिए हो, बीस साल के लिए हो, आने वाले पंदरा सालों में हो, कुछ नहीं पता हमको, कब वो काम आएगी, तो मैंने बोला, और सब लोग आए, माईके वाले आ गए, तो उसमें क्या हुआ, मेरे जैसे मदर, फादर, और मेरी चाची, और उनकी जो चाच आपको बता रही हो, और आज यह सारी चीज़ चल रही है, मैं आपको पूरा डीटेलें बताती हूं, तो साथ संग मेरे बाइके वाले आए, तो मेरी चाची आई और मेरी चाची की दो बहुए आई तो उनकी जो बहु थी उसमें एक कफास्ता, एक कन नही था, तो जिसका पांटी, बस Guruji ध्यान रखेंगे, और वो रख रहे हैं ध्यान, बट वो है कि तोड़ा अलर्जिक प्रॉंकाइटे से थोड़ा टाइम लेगा, और मेरा कर्म जब तक कटेगा, वो चलता रहेगा, बट आपने इतना बोल दिया, तो उन्होंने क्या किया, वो जो मेरी चाच सत्संग अतम हुआ, मैंने मेरे पास कुछ गुरुजी के लॉकट सो रूप रखे हुए थे, वो मेहर अंटी की हाँ से आयते, मेहर अंटी ने वो लॉकट सो रूप मेरे पास पहुचाए उस दिन सत्संग वाले दिन, क्योंकि मैं बहुत दिन से लॉकट मांग रहे थी, तो मैंने उनको बहुत दिन से बोल रखा था, तो वो इत्तफाक से गुरुजी ने उस दिन सत्संग पे वो लॉकट उनके हाथ भिजवा दिये, तो पता नहीं क्या मेरे मैंन में आया, और संगत तो सब चली गई ऐसे ही, तो वो मैंने उसमें से एक-एक लॉकट सुरूप म और जाए मंदर में रख लिजे और घर में जिसको भी नीड हो, आप उसके गले में डाल देना, तो थांक यू, तो मैंने बस यह बोल के दिया, कि आप इसको जातो मंदर में रख लेना, और या फिर अगर घर में किसी को कोई बिमार होता है, किसी को कोई प्रॉब्लम होती ह तो आप उसको दे दीजेगा और कोइंसिटेंस आप ये देखिए कि जिसन वो सत्संग से यहां से गई मेरी चाची और उनकी बहुए तो उनकी जो बहु जिसका फास था उसने पाइनपल रहता महां घर जाके खाया नेक्स देखिए उससने पूजा करे थी पूजा करते करते क्या हुआ उसको अचाना की पेट में बहुत तेज़ दरस चुरू हो गया इतनी तेज़ दर्द हो आज उसको कि उसको वह मिट टेंग तो गया उसकी हालब होगी और उस वज़ा से उनको पेट में दर्द हुआ वो डॉक्टर के पास लेके भागे उनको डॉक्टर के पास गए डॉक्टर ने चेक अप किया डॉक्टर ने अल्टरसाउंड रेकमेंड किया उन्होंने अल्टरसाउंड कराया तो पता चला कि उनके स्टमक में क्यूं हो गया उनको पे और गुरुजी ने बोला ही था अपने माई के वालों को बला ब्लेस करना है अब माई के वालों में देखिए किस को ब्लेस करना था कहा उसकी हो सकता है वो प्रॉबलम थी और गुरुजी ने उसको ब्लेस करना था इसलिए यहां बुलाया उसको तो व बड़ा एक बॉल के बड़ा जितना साइज है और अब तक उससे कोई प्राब्लम नहीं आई थी लेकिन अब वो धीरे-दीरे प्रेशर डालने लगी जिसकी वजा से उनको पेंट शुरू हुआ तो वो लोग भी यही मान रहे हैं कि यह सर्फ गुरू जी नहीं कराया है गुरू जी की मर्जी से ही हुआ है अधरवाइस आज जो सेस्ट इतनी बड़ी हो गई उसका आज तक कभी पता ही ने चला उनको कोई पेंट नहीं हुआ अब वो सेस्ट उनका आज सर्जरी हो गई है और वो ऑपरेट कर दी है डॉक्टर ने बोला कोई खत्रे वाली बात नहीं है वो ऑपरेट हो चुकी उनकी आज आज की ही बात है आज ऑपरेशन हो गया उनका और सब नॉर्मल है बस अब आगे शैद गुरू जी वो भी सब न होते हैं लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसा कुछ होगा नहीं गुरुजी ने उनको कनेक करना है अपने साथ इसलिए गुरुजी ने सब करके दिखाया उसकी प्रॉब्लम काटी है उसका कष्ट काटा है तो जो मेरी चाची है वो भी बोल रही थी कि अगर सब ठीक हो जाएगा गुरुजी के सख्ट्संगराओं कि ल॥े लिए गुरुजी ने कैसे उनों के कनेक्ट किया गुरुजी Aldi डिफ्रेंट भेस तो इस ब्रेफ्तरफेंट भेस तुबिस्जू तो अने लेगा नेक्टि यू । अब्र काटने के लिए उनके डिफरेंट लिए हे उसके लिए मुझे गुरुजी बहुत दिन पहले से मुझे ड्रीम में भी दिखा रहे हैं कि उनके घर सत्संग चल रहा है गुरुजी वहाँ बैठे हैं तो क्या मतलब है तो मेरे को यही समझ में आ podstaw और गुरु ॐ और यह सत्संग बनेगा इतना बड़ी दिन्यों के साथ अभी इसी सथसंग से रिड़ेड और बहुत हरी चीज़े में आपको बताती हूँ यह 26 मार्च होई नहीं है सथसंग गुरुजी ने कराया कि मार्च में करा एक सथसंग तो उसका एक पार्ट तो यह हो गया जो यह सर्जरी होई अभी दूसरे पार्ट में क्या हुआ कि हमारे यहाँ पे जो संगत जिनसे मैं connected हूँ जिनके हम सथसंग में बता रही हूं महर आंटी के घर हम लोग जाते हैं सथसंग पे उनका बहुत बड़ा दर्बार है उनके घर में, सब्दर जंग में और गुरुजी ने उसको सब्दर जंग मंदिर डेकलेयर कर दिया है तो वहाँ पे लोगों को बुलाते हैं और ब्लेस कराते हैं गुरुजी वो बहुत ही गुरुजी वहाँ साक्षात रहते हैं गुरू जी का मैं बेड्रूम है, गुरू की वहां अमरत वरशा करते हैं, गुरू जी वहां शेहर वरशा करते हैं बहुत कुछ वहां पर होता है और वहां से बहुत लोगो ब्लेस किया है यह मेरी खुद सेल्फ एक्स्पिरेंस के यही चीज़े हैं और गुरुजी ने वहाँ पे उसको सब्दर जंग को महर आंटी का जो घर है उसको सब्दर जंग मंदिर बना दिया है और तो वहाँ पे हम लोग जनरली सब सथ संग पे जाते हैं और बहुत सारे संगत महां मिलती ह तो एक हमारा एक फैमली बन गई है संगत की तो क्या हुआ कि मैंने सब को जैसे इंवाइट पहजा सथ संग का तो जब इन्विटेशन मैं भेज रही थी मैंने सारी संगत को मैंने जितने भी वहाँ सब्दर जंग मंदर के जो सेवदार है उनको सब को मैंने invite किया और दो-चार जो जिनको मेरे माई केवालो को invite किया और और वी कुछ लोग थे जिनके जुदर मैंने जो गुरु जी को मानते हैं तो आंटी जी मैं सत्संग करवाने में बहुत जज़क रही हूँ कि कैसे सत्संग होगा मेरे घर भी मेरा घर भी छोटा है आंटी ऐसा है कि सत्संग घर छोटे बड़े से कोई फरक ने पड़ता है आप आराम से कराइए जहां आपको लगता है घर में जगा है वहां कराइए दिल से कराये, गुरुजी हर जगा आते हैं, छोटा घर, बड़े घर से कोई फरक ने पड़ता, इवन आपको बहुत ज्यादा डेकोरेशन कराने की जरुवत नहीं है, आपको कोई बहुत सुंदर गद्धी लगाने की जरुवत भी नहीं है, बस अच्छे भाव से, सच्छे म बैठने का गुरुजी खुदा रेनिमिन कराते हैं, क्योंकि मैं आपको बताती हूँ, मेरे घर 26 मार्ट को गुरुजी ने सच्छंकर आया था, इसमें भी गुरुजी ने पहले लगा था कि बहुत लिमिटेड संगत आने वाली है, क्योंकि बहुत लोगों ने बोल दिया हम ने आ सकते हैं, लेकिन यू वोंट बिलीव आंटी, उस दिन इतनी संगत आई, अब तक हमारे घर गुरुजी तीन बार सच्छंकर आचुके हैं, ये फॉर्थ ताइम था मार्च में, तो अब तक इतनी संगत नहीं आई थी, लेकिन ये जो सच्छंक था, इसमें गुरुज से बोले, आप मैनेज किजिए, आप देखे, वोसब करेंगे, ठीक है, तो मैं ये बता रही थी, तो सब को मैंने इन्वाइट भेजा, तो मन्तृताँटी करते हैं, और अपनाटी करके उसको बोलते हैं, कांक्षा को बोली हून बस करे, कि कितने लोग करेगी वोँ, हून सं बाकी अब आप देख लेना उस दिन पतानी किस किस संगत को गुरुजी ने चूस करके बुलाया और उस दिन बहुत सारी संगत ऐसी थी जो गुरुजी की मतलब नॉन बिलीवर थी और उस दिन उनके फास थे उन्होंने लंगा पिशाद और सब चीजी खाने से मना कर दिया थ तो वो संगत थी जो नॉन बिलीवर संगत थी उनमें इतना चेंज आया उन्होंने मेरे से बोला कि आप प्लीज लंगर प्रशाद हमको दे दो हम अपने घर ले जाएंगे हम नहीं खाएंगे लेकिन हमारे फैमली वाले बच्चे खा लेंगे उनको इतना कनेक्शन हो गया लोगों ने मेरे से ज़रूब मांग लिए और वो लोग कनेक्ट हो गया तो देखे ना गुरूजी ने कैसे कनेक्ट गया उनको अच्छा तो जो इन्वाइट मैंने बेजे तो उसमें हमें बहुत लोगों से पता थे ला कि वो नहीं आ रहे है क्योंकि सब की रीजन्स होते ह किसी के बच्चे के एक्जाम थे किसी का कुछ था किसी का कुछ था तो गुरूजी ने जो संगत थी दूसरी उनको भी टेलीपेथी करके बोला कि तुमको जाना है संगत मतलब सत्संग में बहुत लोगों को नोने ऐसे भेजा है कि नहीं तुमको जाना है तुमको जाना है 206月 26 सफंग तहां कि गुरुजी के सारे सट्संग ही बलेश्ट होते हैं गुरुजी वह साक्षात पर राजमान होते हैं लेकिन उस दिन गुरुजी ने इतना सब पुच करके दिखा दिया जो नहीं आने वाले से गुरुजी ने उनकी उनको आप तब जाना है वह ऐसे फिर सत्संग कराना, सत्संग में जाना, संगत का आना, सब गुरु जी डिसाइड करते हैं, we are nothing, हम कुछ नहीं है, वो सब गुरु जी डिसाइड करते हैं कि किस को संगत को आना है, किस जगा जाना है, और ना, ये भी decided होता है कि गुरु जी को किस संगत को कहां बुला के, किसके सत्संग पर बुला के bless करना है अब मैं यह सोचू कि नहीं मैं तो वहीं जाँगी वहाँ पर वहीं मेरा तो सत्संग छूट गया नहीं वो छूटा नहीं वो गुरुजी के मर्जी नहीं थी हमारा महा जाना नहीं था हमको महा blessing नहीं मिलने थी गुरुजी नहीं मुला था किसी और के घर सत्संग हो वहाँ हमें जाके blessing मिलने हो किसी को हमारे घर आके blessing मिलने हो तो बस ये सारी चीजे हुइ आच्छा इसमें 26 माड़ को सत्संग हो था इसमें गुरुजी ने बोला कि मेरको golden चोला पहनना है तो मैंने सोचा कि मेरे पास चोला नहीं है तो महर आंटी जो सफदर जंग में है जिनका तो उनको वो चोले रखते हैं क्योंकि उनकी यहां तो बड़े-बड़े सत्संग होते रहते हैं और गुरुजी वहां चोला खुद बोल-बोल की चेंज कराके पहनते हैं तो मैंने उनक सत्संग से कुछ दिन पहले मैंने आंटी को फोन करके बोला कि आंटी वो चोला आपने भिजवाया नहीं तो आंटी कहती है पता नहीं मेरे को अच्छा नहीं लग आपको यह बोल देने को आपको तो कहरे है मैरे को ऐसे बोलना ने चाहिए क्योंकि गुरुजी की सेवा है लेकिन मुझे करना तो चाहिए पर गुरुजी मन में भाव डाल रहे हैं कि मैं तुमको यह चोला ना दूँ मैं का चलो कोई बात नहीं हो सकता है गुरुजी को वो चोला वहां से लाके ना पहना हो यहीं से हमसे लेके पहना हो तो मैंन परी तांटी से बात डिसकस की क्यों कि उनको गुरुजी ने विजन से बहुत सारी चीज़ें बताई थी दिखाई थी मैं जनरले उनसे बात करती हूं तो उन्होंने मेरे को बोला कि इस बार पूरा पूरा चोला नहीं है गुरुजी का सिर्फ एक दुपट्टा लगा हुआ है तो मुझे आंसर मिल गया कि इसल इसलिए और पूरा फुल वो ले लूंगी चोला और वो गदी पे लवाँगी खाली अच्छी नहीं लगती लेकिन गुरुजी ने जो करवाना है वो करवाना है उसमें आप कुछ ने कर सकते हो आप अपने तरफ से ट्राय करते रो लेकिन होगा वही जो कुरुजी ने करव से करो जो करना है और गुरु जी से बात ही करो आप गुरु जी से शेयर करो डिरेक्ली उन से बोलो वो बिलकुल सुनते हैं सब कुछ करते हैं और और पूरा ध्यान रखेंगे आपका and once again thank you Neelamanti thank you for giving me this beautiful opportunity और obviously सबसे पहल तो गुरु जी कहीं thank you है क्योंकि उन्होंने ही मेसेज आपको दिया बट उन्होंने आपको मेसेंजर बनाया है इसके लिए I am very thankful to you और thank you Guru जी आपने सट्संग कराया इसमें भी कुछ ना कुछ आप ब्लेसिंग ही दे रहे हो कुछ ने कुछ कश्ठी काट रहे हो thank you Kavidanti thank you so much तो चैद गुरु जी की आज इतनी ही इच्छा है इतनी ही इजातत है कि मैं इतना ही सट्संगत पाई और thank you Sangat ji thank you so much आप सब संगत बहुत प्यारे हो जो इतने अच्छे से आपने सुना सत्संग को और इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स भी आपने भीचे तो उसके लिए thank you so much क्योंकि जो गुरु है ना वो अपनी संगत में वास करता है तो संगत भी हमारे लिए उतनी ही इंपोर्टेंट होती है तो अब बस में यहीं thank you thank you thank you so much so मैं आगिया लेती हो गुरुजी अब मैं यह ही stop करने कि आपसे आगिया लेती हुँ आपसे भी आगियाे लेती हुआ शंगत झी और कुछ भी आपको अगर लगता है तो आप लीज मेसेज कर सकते हैं कुछ अच्छा बुरा जो भी है कोई भूल चुक हो गयो गुरुजी उसके लिए माफ कर देना उसके लिए बख्ष देना क्योंकि गलतियां हो जाती है हमसे तो आपने मेरी सभी प्रश्णों का उत्तर दिया नहीं थांक्यू गुरुजी थांक्यू सो मच इसी के साथ में एंड करूंगी अब और नेक्स मंथ गुरुजी के अगर कर पा रही उन्होंने बोला है वरी मंथ सेवंथ और एवरी मंथ सट्षंग करने के लिए तो डेफिनिटली आउंगी और हो सकते है तब तक में अद्वे शुक्राना गुरुजी थांक्यू थांक्यू सो मच थांक्यू नेलमांटी जे गुरुजी